अरे मास्तर जी बड़ी भाग्याशारी है आपकी लड़की जो हमारे लड़के और फैमिली दोनों कोई पसंद आ गई ना जाने कितनी लड़कीयां देखी है इसने पर कोई लड़की पसंद नहीं आई आपसे पहले बड़ी ही समझदार और संसकारों वाली है हमारी बेटी हमारा बेटा भी किसी मामली में कम नहीं है लाखों में एक है हमारा लाइजा यह तो और भी अच्छी बात है अजी मैं तो कहता हूँ ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं अरे एक अच्छा सा मुरुद निकाली है और निप्टा देते हैं शुक काम को जी जैसे आप अच्छा समझी पर समझी मेरे हिसाब से बच्चों की राय जान दी जाए तो ठीक रहेगा अजे कैसी बातें कर रहे हैं मास्टा जी आप बच्चों की राशी मिलवाई है और होदाने दीजिये नहीं अंकल जी आप लोगों को एक बर हमारी बात सुन लेनी चाहिए आपकी बात कैसी बात है हमारी कुछ मांगे है मांगे मांगे कैसी माफ कीजेगा शायद आप लोगों को मेरी बात बुरी लगे पर इस विश्टे को आगे बढ़ाने के लिए आप लोगों को हमें कुछ प्रूफ देने होंगे प्रूव क्या इसे प्रूब है हमें आपकी बेटे के मेडिकल रिपोर्ट चाहिए और आपकी बेटे के एजुकेशन और इंकम के पूफ चाहिए पुलिस वेरिफिकेशन के साथ आपकी बेटे का क्यारेक्टर सर्टिफिकेट और जिस घर में आप लोग रहे रहे हैं, उस घर का ओनर्शिप टूंप चाहिए ये सभी प्रूफ देने के बाद, फिर चाहे राशी मिले ना मिले हम इस रिष्टे के लिए तैयार है Master जी, ये सब क्या है? माफ कीजिए शर्मा जी, अगर मेरी बेटी ने कोई गलत बात कह दियो पर शर्मा जी, जमाना बहुत तेजी से पड़ल रहा है जमाने के साथ साथ संसकारों को भी चेंज करना होगा नहीं तो ये रोज रोज तलाग के किस्से आगे बढ़ते चले आ रहा है इनको रोपना बहुत मुश्किल हो जाएगा बहुत मुश्किल हो जाएगा अरे वाँ, आपकी बातों का बतलब है कि हम जूटे हैं और हमें साथ साथ साबित करने के लिए प्रूफ देने होंगे सुनो जी, मास्टर जी को भी बात करने का मौका दो कहिए मास्टर जी, क्या है आपके मन में शर्मा जी, हम ये नहीं कह रहा है कि आप जूटे हैं पर अगर आप घलत नहीं हैं तो मुझे नहीं लगता कि प्रूफ देने में आपको कोई परिचानी होनी चाहिए शर्मा जी, मेरी पत्नी के दिहान्त के बाद मेरी दोनों बेटियां कभी भी मुझे से एक पल के लिए दूद नहीं हुई हज, मेरी लाडली बेटी, मेरा जीगर का टुकडा जिन्दगी भर के लिए किसी दूसरे के साथ कैसे जा सकती है ये जाने बिना, कि वो कौन है, कहां से आया है क्या मेरी बेटिया को अच्छी तरह रख पाएगा श्यमाजी मैं अपनी बेटी का भागे तो नहीं बदल सकता लेकिन उसके अच्छे भागे के लिए प्रियास तो करी सकता हूँ प्रियास तो करी सकता हूँ अंकल, अब आप ही पताइए एक सिर्फ न्यूस्पेपर की आड के बेश पे कैसे मेरे पापा किसी के भी हाथ में मेरा हाथ सौब सकते है कैसे विश्वास कर ले इन न्यूस्पेपर वालों के उपर जो पैसे लेकर किसी के बारे में कुछ भी चाप सकते है अंकल, मैं एक लड़की हूँ और शायद आप लोगों को मेरा बोलना अजीब लग रहा होगा पर अंकल आपको पता है आजकल सिर्फ 23 परसेंट तलाग विचार ना मिलने की वज़े से और 77 परसेंट तलाग जूट के बुनियाद पे रिष्टे बनने की वज़े से हो रहे हैं हम लोग भेड चाल की तरह बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ के चक्कर में बेटीों को बसाना भूलते जा रहे हैं शादी से पहले हम लोग पुलिस स्टेशन, हॉस्पिटल या फिर किसी ओफिस में जाकर इंक्वाइरी करवाने की बज़ए पंडितों से राशी मिलवाना जरूरी समझते हैं सोशल मीडिया पर अपने दिखावे के चक्कर में हम लोग लाखो रुपे सिर्फ और सिर्फ प्री वेडिंग शूट पर ही खर्च कर देने में लगा देते हैं हमारे ही सबसे प्री वेडिंग शूट के बजाए अगर प्री वेडिंग इंक्वाइरी पर ध्यान दिया जाए तो शायद ये तलाक के किससे कुछ कम हो सकते हैं और अंकर हम ये नहीं कह रहे हैं कि लड़के या लड़के वाले ही गलत होते हैं ताली दोनों हाथों से बश्चती है इसलिए आपके प्रूफ लेने से पहले हम आपको वो सारे प्रूफ देना चाहते हैं जो हम लोग उने आपसे मांगिये शर्मा जी एक आखरी बात आपसे और कहना चाहूंगा कि इस तरह के फैसले कभी दिल से नहीं करने चाहिए दिमाग से करने चाहिए बाकी उपर वाले पे छोड़ देना चाहिए उसके आगे आपकी मरसी करने चाहिए